Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel study with Buddhasen पर। अगर आप UPPCL की तैयारी कर रहे हैं या फिर ट्रिपल सी की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसमें कंप्यूटर का क्वेश्चन आ रहा है, तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी होगा। ट्रिपल सी वाले विद्यार्थी जो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी वीडियोज़ को देख करके एग्जाम में जाइएगा। 100% मैं दावे के साथ कहता हूं कि आप सफल होंगे। आपके UPPCL में 50 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, जिसमें 20 नंबर आपको लाने अनिवार्य हैं, तभी आप पास माने जाएंगे। आपका 3 घंटे का पेपर होगा, जिसमें आपका पहला चरण आपका कंप्यूटर का चलेगा और जो बच्चे कंप्यूटर में पास होंगे तभी उनकी अगली कॉपी जांची जाएगी, क्योंकि आयोग ने बिल्कुल स्पष्ट तौर पे कहा है। तो अगर आप UPPCL के एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट या फिर Computer Assistant या फिर आईटीआई से ट्रेड संबंधित आपका एक फॉर्म निकला हुआ है, इन तीनों को आपने भरा है या फिर इनमें से किसी को आपने भरा है, तो आपको कंप्यूटर के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल पे आपको जितने भी प्रैक्टिस सेट अब तक करा चुके हैं हम, उनको आप देख लीजिए, आपकी कंप्यूटर में किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको नहीं होगी। अब तक हम लोग 7 क्लास कर चुके हैं, इससे पहले ये हम लोग 8वीं क्लास लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने उन सातों क्लास को नहीं देखा है तो चैनल में प्लेलिस्ट बनाई गई है, तो आप जाकर सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को भी बेहतर कर सकते हैं और आपने कितना अच्छा तैयार किया है प्रैक्टिस सेट लगाकर अपनी तैयारी को जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, मॉनिटर पर आने वाली प्रारंभिक स्क्रीन को क्या कहा जाता है? वॉल, पामटाम, विंडो, डेस्कटॉप। तो पहला क्वेश्चन बताइएगा, सही आंसर आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर सी को लॉक करते हैं। कंप्यूटर पर आने वाली प्रारंभिक स्क्रीन को डेस्कटॉप कहा जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 2। देखिए, जो बच्चे अंग्रेजी में क्वेश्चन को चाहते हैं तो आप अंग्रेजी में हर एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आपको हो रही हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। जिन भी छात्रों को किसी प्रकार का कोई डाउट हो किसी क्वेश्चन को लेकर या कोई मन में आपके सवाल हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। डीपीआई का पूर्ण रूप आपको बताना है। देखिए, इंग्लिश भाषी छात्र अगर आप हैं तो आप इंग्लिश में जो भी क्वेश्चन है आप पढ़ सकते हैं। The first screen comes on monitor is called, तो आपका डेस्कटॉप लॉक करना था। अगला प्रश्न है डीपीआई का पूर्ण रूप आपको बताना है। Disk program inch, dots per inch, dots per internet, dots protocol internet.
तो यहाँ आपका लाख होगा option number B, dots per inch. याद रखिएगा डीपीआई का फुल फॉर्म आपको डॉट्स पर इंच याद होना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ आपको क्वेश्चन नंबर थ्री है, वाईफाई का फुल फॉर्म आपको बताना है क्या होता है। Wired files, wireless file, wireless fax, wireless fidelity. WiFi का फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर डी को लॉक करते हैं, वायरलेस फिडिलिटी होता है वाईफाई का फुल फॉर्म। स्टार लगा लीजिए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आया है और आपके आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाएगा। किसी प्रेजेंटेशन को सेव एज करने के लिए कौन सी कीबोर्ड पर आपको शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? Control plus F, alt plus P, F one, F twelve. तो किसी प्रेजेंटेशन को सेव एज करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की आप जो है कीबोर्ड पर प्रेस करते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, इसका जवाब देना है आप सभी लोगों को। सही जवाब हो जाएगा आपका option number D, F twelve की को हम प्रेस करते हैं किसी भी प्रेजेंटेशन को सेव एज करने के लिए। लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन विजार्ड को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की आपको बतानी है कौन सी होगी। Alt plus F one, control plus F six, F two या फिर control plus F two. Question number five है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन विजार्ड को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D, control plus F two. अगला प्रश्न है, आवश्यकता अनुसार अतिरिक्त स्पेस जोड़कर टेक्स्ट को बाएं और दाएं दोनों मार्जिनों में संरेखित करने के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प उपयुक्त होगा? Regular, left, centre, justify. Question को दोबारा से एक बार पढ़िएगा ताकि आप आंसर गलत ना करिए। आवश्यकता अनुसार अतिरिक्त स्पेस जोड़कर टेक्स्ट को बाएं और दाएं दोनों मार्जिनों से संरेखित करने के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प प्रयुक्त होता है? तो जस्टिफाई के माध्यम से हम ये कर पाते हैं तीनों को सेट। तो आपका ऑप्शन नंबर डी को लॉक करते हैं। अगला प्रश्न है, एक आईओटी नेटवर्क उपकरणों का एक संग्रह है चार ऑप्शन आपको दिया गया है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? Signal machine to machine, interconnected network to network. एक आईओटी नेटवर्क किन उपकरणों का एक संग्रह है? तो आपका एक आईओटी नेटवर्क इंटरकनेक्टेड उपकरणों का एक संग्रह है, आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए सभी क्वेश्चनों को हम इंपॉर्टेंट नहीं कहते हैं, कुछ चुनिंदा क्वेश्चनों को इंपॉर्टेंट कहते हैं जो आपके एग्जाम में फंसते हैं। तो हर प्रैक्टिस सेट से आप अपने अनुसार जो भी आपको सही लगे, उचित क्वेश्चन लगे, उनको छांट के अलग से आप अपने नोटबुक में नोट करते चलिए, ताकि आप एग्जाम में बेहतरीन तैयारी आपकी हो और अच्छा आप स्कोर कर पाएँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा। फटाफट से जितने लोग वीडियोज़ को देख रहे हैं लाइक कर दीजिए। लिब्रे ऑफिस राइटर में टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस करने के लिए किस की का इस्तेमाल होता है? Control plus H, control plus P, control plus Z, control plus O. आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि और अधिक लोग जुड़ सकें। लिब्रे ऑफिस राइटर में टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस करने के लिए शॉर्टकट की आपको बतानी है कौन सी होगी। राइट आंसर हो जाएगा आपका control plus H. Option number A को लॉक करते हैं। लिब्रे ऑफिस राइटर में टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस करने की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एच आपको याद होना है। अगला प्रश्न देखते हैं, लिनक्स एक क्या है एवं ऑपरेटिंग सिस्टम है? मल्टी यूजर सिग्नल टास्किंग या multi user multitasking, single user multitasking, इनमें से कोई नहीं। लिनक्स एक आपका मल्टी यूजर एवं मल्टीटास्किंग सिस्टम है, आपको याद होना है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आकर के आपको फंसाते हैं और आप एग्जाम में गलत करके आ जाते हैं, तो बहुत ही ध्यान से आपको एग्जाम पीरियड के समय में क्वेश्चनों को पढ़ना है। लिनक्स आपका एक मल्टी यूजर एवं मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब आपको याद हो गया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अपनी स्लाइड में टेक्स्ट, क्लिप आर्ट, चार्ट को होल्ड करने के लिए क्या उपयोग करेंगे? Text box, drawing box, place holder, window. अपनी स्लाइड में टेक्स्ट, क्लिप आर्ट और चार्ट को होल्ड करने के लिए प्लेस होल्डर का उपयोग करेंगे। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन अपन का है मिलान से संबंधित, यानी कूट ए से कूट बी का आपको मिलान करना है।
सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपके सामने दिख रही है। वर्ड प्रेस का मिलान आप किससे करेंगे? तो वर्ड प्रेस का मिलान आप ब्लॉग बनाने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ और चीज़ें नहीं दी गई है। सिर्फ आपको सूची में जो दी गई चीज़ें हैं उन्हीं से आपको मिलान करना है। गो डैडी आपका क्या होता है? ये वेब होस्टिंग होता है, तो ये इस बी का थ्री के साथ मिलान कर देते हैं। लास्ट आपका बचता है, इसको कोई ज़रूरत ही नहीं है जानने की। तो यहाँ बैदू के साथ सर्च इंजन है ये आपका बैदू। तो इस तरह आपका कोड के अनुसार option number C right answer हो जाएगा, क्योंकि ए का संबंध आपका टू के साथ है, बी का संबंध आपका थ्री के साथ है और लास्ट आपका सी का संबंध फर्स्ट से है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने है क्वेश्चन नंबर बारह, यूएसबी किस प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है? प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, इनमें से कोई नहीं। देखिए यूएसबी का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। तो पहले आपको यूएसबी का फुल फॉर्म याद होना चाहिए। तो यूएसबी किस प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है पूछा गया है, ये आपकी टर्सरी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश में सर्वाधिक इंटरनेट यूजर्स हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, भारत, रूस। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, चीन, क्योंकि वहाँ जनसंख्या अधिक है और यूजर्स भी अधिक हैं, स्वाभाविक सी। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने है, खाली स्थान में आपको बताना है कि हाई स्पीड मेमोरी कंप्यूटर में प्रयोग होती है। कौन सी हाई स्पीड मेमोरी कंप्यूटर में उपयोग होती है? RAM, BIOS, hard disk, cache. तो cache memory high speed memory computer में प्रयोग होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है, एलसीडी का पूर्ण रूप आपको बताना है क्या होगा? Liquid crystal display, light crystal display, long crystal display या तो फिर इनमें से कोई नहीं। एलसीडी का फुल फॉर्म आपको याद होगा, जिन बच्चों को नहीं याद है याद कर लीजिएगा, हर बार आपके एग्जाम में ये पूछा गया क्वेश्चन है। Liquid crystal display option number A को लॉक करते हैं, क्योंकि इस समय एलसीडी का बहुत उपयोग हो रहा है। आप अपने घर में टीवी में भी एलसीडी का उपयोग करते हैं, क्योंकि पुरानी चीज़ें अब इस्तेमाल नहीं हो रही, मार्केट में आपको नई नई चीज़ें मिल रही हैं।
तो एलसीडी और एलईडी का काफ़ी मात्रा में उपयोग किया जा रहा है इस समय। किसी ब्राउज़र के खुले हुए टैबों में एक से दूसरे पर जाने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल की जाती है? Control plus tab, alt plus tab, win plus tab, shift plus tab. देखिए, अगर आपके पास समय कम है तो आप जो है यूट्यूब के फीचर्स का इस्तेमाल करके जहां से आपको नॉर्मल और 1.5, 1.25 जो भी स्पीड आपको सही लगे 1.75, तो आप स्पीड में भी करके कम समय में अपना समय बचा करके अधिक से अधिक प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो ये चीज़ अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, जिन बच्चों को नहीं पता है आप जो है इसका इस्तेमाल करें और अधिक से अधिक वीडियोस को आप कम समय में देख पाएंगे। तो किसी ब्राउज़र के खुले हुए टैबों में एक से दूसरे पर जाने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, कंट्रोल प्लस टैब। अगला प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर कंप्यूटर की किस पीढ़ी से संबंधित है? पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। माइक्रो प्रोसेसर कंप्यूटर की किस पीढ़ी से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी को लॉक करते हैं, तीसरी पीढ़ी से संबंधित है आपका माइक्रो प्रोसेसर। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, लिब्रे ऑफिस राइटर में टेक्स्ट को जस्टिफाई करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल होता है? Control plus J, control plus P, control plus Z, control plus O. तो लिब्रे ऑफिस या फिर वर्ड में भी, लिब्रे ऑफिस कैल्क में भी आप कंट्रोल प्लस जे से जस्टिफाई कर सकते हैं। वर्ड में भी आप कंट्रोल प्लस जे का इस्तेमाल करके जस्टिफाई आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है क्योंकि इसमें आपको क्रम बताना है, इनमें से कौन विभिन्न प्रकार के नेटवर्क का उपयुक्त क्रम है, यानी कि आपको इन क्रमों का सही सेटअप कौन सा है आपको बताना है। Nano, pan, LAN, man, RAN, WAN, फिर आपका nano, LAN, pan, man, RAN, WAN. तो यहाँ आपका nano, WAN, RAN, man, pan, LAN उपयुक्त में से कोई नहीं, क्या होगा? इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो हर एक विद्यार्थी फंस सकता है अगर उसकी बेहतरीन तैयारी नहीं है। तो अभी आप लोगों के पास काफ़ी समय है, अच्छी तैयारी करके एग्जाम में जाएं, माँ बाप का नाम रोशन करें।
तो यहाँ आपका सही उपयुक्त क्रम हो जाएगा nano, pan, LAN, man, RAN, WAN, ये सही क्रम है नेटवर्क का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। लिब्रे ऑफिस राइटर में होम की दबाने से कर्सर खाली स्थान में कहाँ से शुरू में शुरुआत में आ जाता है? Paragraph, document, current line, screen. LibreOffice Writer में होम की दबाने से कर्सर आपका करंट लाइन की शुरुआत में आ जाता है। Option number C right answer है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कंप्यूटर का कौन सा कंपोनेंट कंप्यूटर का हृदय कहलाता है? Monitor, keyboard, scanner, microprocessor. इनमें से कंप्यूटर का कौन सा कंपोनेंट कंप्यूटर का हृदय कहलाता है? क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है। राइट आंसर हो जाएगा आपका micro processor. Option number D को लॉक किया जाए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। एम एस वर्ड पहली बार इनमें से किस वर्ष में जारी हुआ था? 1990, 1983, 1985, 1991। एम एस वर्ड पहली बार आपका 1983 ईस्वी में जारी हुआ था। आपका option number B right answer है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, गणना कार्य के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? CPU, mouse, ALU, CPU. तो गणना कार्य के लिए उपयोग किया जाता है आपका ALU, arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit इसका फुल फॉर्म होता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आपका सीपीयू का फुल फॉर्म होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। स्पेल चेक के लिए किस फंक्शन की का इस्तेमाल होता है? F seven, control plus C, shift plus C, control plus F seven. Question number twenty four, स्पेल चेक के लिए एफ सेवन फंक्शन की का इस्तेमाल होता है। आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है इस प्रश्न का। नेक्स्ट अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, आजकल सबसे लोकप्रिय कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम जो आप उपयोग में हैं या उपयोग कर रहे हैं उसका आपको नाम बताना है। लिनक्स है, यूनिक्स, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, मैकिनटोश। आजकल सबसे लोकप्रिय कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम जो उपयोग में है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है, Libre Office Writer help menu के लिए कौन सी की का इस्तेमाल होता है? Alt plus F one F one, alt plus home, shift plus C. Libre Office Writer help menu के लिए आपको एफ वन की का इस्तेमाल करना होता है। Option number B right answer है। अगला प्रश्न देखते हैं, जी यू आई यानी कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस किन दो के मध्य इंटरफेस के रूप में प्रयोग किया जाता है? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और कंप्यूटर, हार्डवेयर और यूजर। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए जी यू आई यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आपका कंप्यूटर और कीबोर्ड माउस के बीच उपयोग किया जाता है। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कंप्यूटर और कीबोर्ड माउस के मध्य में ये काम होता है। क्योंकि जब हम कोई चीज़ इनपुट करते हैं कीबोर्ड के माध्यम से तो ये आपका जी यू आई में कंप्यूटर और कीबोर्ड के मध्य इंटरफेस के रूप में प्रयोग किया जाता है। यहाँ आपको ये ऑप्शन दिया नहीं गया है। ऑप्शन नंबर डी के साथ हम लोग चलेंगे, इनमें से कोई नहीं। यहाँ आपको आईओटी डिवाइस को संदर्भित करने का अन्य तरीका कौन सा है? स्मार्ट, कनेक्टेड, ऑप्शन सी है ई और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आईओटी को संदर्भित करने का अन्य तरीका आपका हो जाएगा कनेक्टेड, स्मार्ट। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी को लॉक करते हैं, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, विंडोज टास्क मैनेजर को देखने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल की जाती है? Control plus shift plus del, control plus alt plus del, control plus tab plus del, control plus tab plus shift. Windows task manager को देखने के लिए आपको कौन सी शॉर्टकट की क्या इस्तेमाल करते हैं ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 29 आप लोगों के सामने है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका control plus alt plus del. Windows task manager को देखने के लिए Control plus alt plus del shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है। खाली स्थान में आपको बताना है virtual machine, virtual storage, virtual infrastructure और अन्य हार्डवेयर एसेट प्रदान करता है कौन? L A S, S A S, P A S या फिर ऑप्शन डी है ये सभी। यहाँ ऑप्शन नंबर ए को लॉक करते हैं एल ए एस। तो एल ए एस आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, low altitude, low altitude alert system, ये इसका फुल फॉर्म होता है। तो इसका virtual machine, virtual storage, virtual infrastructure और अन्य हार्डवेयर एसेट प्रदान करता है आपका एल ए एस। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सही या गलत आपको बताना है, कौन सा सही है और कौन सा गलत है। एक्स एम एल एक स्क्रिप्टिंग भाषा है, एच टी टी पी का एक मार्कअप भाषा है। कौन सही है कौन गलत है, या दोनों सही है दोनों गलत हैं? तो यहाँ आपके सामने ऑप्शन दिया गया है। देखिए पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि एक्स एम एल आपका एक स्क्रिप्टिंग भाषा नहीं है, बल्कि ये आपकी एक एक्सटेंसिबल, एक्सटेंसिबल, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है। तो ये इसका फुल फॉर्म है एक्स एम एल, यानी कि एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। ये एक आपकी सामान्य उपयोग की मार्कअप भाषा है, ठीक, इसलिए आपकी ये स्क्रिप्टिंग भाषा नहीं है, बल्कि एक सामान्य उपयोग की भाषा है एक्स एम एल, यानी कि एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है क्योंकि आपके एग्जाम में फुल फॉर्म भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो यहाँ आपका राइट आंसर होता है, पहला आपका गलत हो जाता है, तो इससे आप लगा सकते हैं पहला गलत दूसरा सही। तो ऑप्शन ये आपका H T T P hyper text transfer protocol एक मार्कअप भाषा है, ये बात सत्य है। तो हम लोग पहला गलत और दूसरा सही के साथ जा रहे हैं, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करते हैं, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर।
I I O T, I O T यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स और आई ओ ओ टी में आपको अंतर क्या है ये भी आज आपको समझ आ जाएगा, क्योंकि आई आई ओ टी क्या है ये आपसे पूछा गया है। इसके पहले हम लोगों ने आई ओ टी को पढ़ा था, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। यहाँ क्या होगा इसका full form, information internet of things, industrial internet of things, innovative internet of things, इनमें से कोई नहीं। आई आई ओ टी का फुल फॉर्म होता है इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स और आई ओ टी का होता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो यहाँ से आपकी दोनों चीज़ें क्लियर हो गई हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न में आपको खाली स्थान क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर किसी संस्थान के विशेष उपयोग के लिए संचालित होता है, पब्लिक, प्राइवेट, कम्युनिटी या फिर ये सभी। तो प्राइवेट को हम लॉक करते हैं। प्राइवेट क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर किसी संस्था के विशेष उपयोग के लिए संचालित होता है। अगला प्रश्न है, रैम को इस तरह क्यों नामित किया गया है? क्योंकि यह रीड और राइट मेमोरी है, क्योंकि यह वोलेटाइल मेमोरी है, क्योंकि चिप में किसी भी स्थान को सीधे डाटा और निर्देश के संग्रहित करने और पुनर्प्राप्त करने के लिए सूचना चुना जा सकता है, क्योंकि यह नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। रैम को इस तरह क्यों नामित किया गया है? क्वेश्चन नंबर 34 बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। तो रैम को इस तरह इसलिए नामित किया गया है क्योंकि चिप में किसी भी स्थान को सीधे डाटा और निर्देशों के संग्रहित करने और पुनर्प्राप्त करने के लिए चुना जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करते हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आते हैं, स्टार लगा लीजिए। बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। इनमें से कौन सा क्षेत्र एआई के निकटतम है? वायरिंग, ड्राइंग, गणित, फ्रेंच। एआई का फुल फॉर्म आपका होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो artificial intelligence. Question number 35 का आंसर दीजिएगा सभी लोग, कौन सा एआई के निकटतम क्षेत्र है? तो सही जवाब हो जाएगा आपका आर्टिफिशियल का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए।
सी नंबर को लॉक करते हैं। एआई का निकटतम आपसे पूछा गया था, ये गणित आपका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 36 है, उद्योग 4.0 विकास के लिए कौन सी उद्योग शाखाएं उपयुक्त हैं? ऑप्शन ए में है, उद्योग 4.0 का उपयोग सभी औद्योगिक संदर्भों में किया जा सकता है जहां प्रक्रियाओं को अधिक बुद्धिमान बनाने की आवश्यकता होती है। उद्योग 4.0 पहली बार सेवा उद्योग के लिए एक संवर्धन है, खासकर ऑटोमोटिव और कृषि क्षेत्र में। उपयुक्त में से कोई नहीं। उद्योग 4. विकास के लिए कौन सी उद्योग शाखाएं उपयुक्त हैं? तो ये आपका उद्योग 4.0 उपयोग सभी औद्योगिक संदर्भों में किया जा सकता है जहां प्रक्रियाओं को अधिक बुद्धिमान बनाने की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्रीपर वायरस को अंततः किसके द्वारा एक प्रोग्राम द्वारा डिलीट कर दिया गया? तो क्रीपर वायरस को अंततः किस प्रोग्राम के द्वारा डिलीट किया गया है? The viper, the reaper, the सीपर, इनमें से कोई नहीं। तो क्रीपर वायरस को अंततः दी रीपर नामक एक प्रोग्राम के द्वारा डिलीट किया गया। Option number B right answer हो जाएगा, इसके द्वारा डिलीट किया गया था क्रीपर वायरल वायरस को। अगला प्रश्न है, कंटैक्ट इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए सुविधाजनक स्थान जहां से इंफॉर्मेशन को जल्दी से निकाला जा सके क्या होगा? List box, message box, address box, इनमें से कोई नहीं। तो कंट्रैक्ट इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए सुविधाजनक स्थान जहां से इंफॉर्मेशन को जल्दी से निकाला जा सकता है वो आपका एड्रेस बॉक्स हो जाएगा right answer. Option number C को लॉक करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सुरक्षा का वह पहलू जो विफल हो जाता है जब ईमेल को इंटरसेप्ट किया गया होता है। इंटीग्रिटी होगा, प्राइवेसी होगा, ऑथेंटिकेशन होगा, ये सभी। सुरक्षा का वह पहलू जो विफल हो जाता है जब कोई ईमेल को इंटरसेप्ट किया गया होता है, तो यहाँ हम लॉक करते हैं ऑप्शन नंबर बी को, प्राइवेसी, क्योंकि आपकी प्राइवेसी होती है जो आपकी सुरक्षा का वह पहलू है। अगर विफल हो जाता है तो ये आपके इंटरसेप्ट को, आपकी डेटा को लीक कर देता है। ये चीज़ें आपको पता है, नहीं पता है तो जान लीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं, आईआरसी का फुल फॉर्म आपको बताना है क्या होगा। Internet resource channel, internet routing channel, internet rights counselling, internet relay chat. IRC का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट रिले चैट। यहाँ ऑप्शन नंबर डी को लॉक करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगर आप इंग्लिश में देख रहे हैं तो आप इसको देख लीजिएगा। आईआरसी स्टैंड्स फॉर, इसका ऑप्शन नंबर डी को लॉक करते हैं। वेब पेज का स्पेसिफिक पेज किस रूप में जाना जाता है? वेब पेज, डॉक्यूमेंट, वर्कशीट, इनमें से कोई नहीं। तो वेब पेज का स्पेसिफिक पेज वेब पेज के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन विजार्ड को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की आपको बतानी है। Control plus F nine, control plus six, F six या फिर एफ टू, इनमें से कोई नहीं। लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन विजार्ड को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है? ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर दी गई जो ऑप्शन आपको मिल रहा है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे क्योंकि इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एफ टू, यानी C T R L plus F two. तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन विजार्ड को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की होता है आपका कंट्रोल प्लस एफ टू, जो कि आपको ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए हम लोग ऑप्शन नंबर डी को लॉक करते हैं। इंटरनेट पर सुरक्षित इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज यानी ईडीआई ट्रांसमिशन के लिए उपयोग किया जाता है। टीसीपी आईपी या फिर M I M I, S M I M I, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर तिरालीस आपके सामने है यानी फोर्टी थ्री। तो यहाँ हम लॉक करते हैं ऑप्शन नंबर सी को, S M I M I, क्योंकि एम आई एम ई का फुल फॉर्म आपका होता है मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ, इसका full form multipurpose internet mail extension, note down कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, एस क्यू एल का फुल फॉर्म आपको बताना है क्या होगा। Structured query language, structure query language, static query language, selective query language, क्या होगा इसका सही जवाब?
आप सभी लोग इसका सही जवाब देते रहिएगा। हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं तब से। लिब्रे ऑफिस राइटर में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है। Control plus F close, control plus P, control plus N. तो यहाँ हम ऑप्शन नंबर बी को लॉक करते हैं, क्लोज। लिब्रे ऑफिस राइटर में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए आपका क्लोज शॉर्टकट की है। एस क्यू एल का फुल फॉर्म होता है structured query language. Option number A को लॉक करते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। भीम ऐप का उपयोग निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके सरल, आसान और त्वरित भुगतान लेन देन करने के लिए किया जाता है? Password, UPI, phone number, Aadhaar card. Bhim app का उपयोग निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके सरल, आसान और त्वरित भुगतान लेन देन करने के लिए किया जाता है? तो यहाँ हम ऑप्शन नंबर सी को लॉक करते हैं। फ़ोन नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि अगर आप भीम ऐप इंस्टॉल किए हैं तो आपको सबसे पहले आपके खाते से जुड़े फ़ोन नंबर को डाल करके आप यूपीआई आईडी और पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। तो ये तभी संभव है जब आपके बैंक खाते से कोई मोबाइल नंबर लिंक हो, इसलिए आपको फ़ोन नंबर की आवश्यकता पड़ेगी भीम ऐप का उपयोग करने के लिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। बैंक खाली स्थान में क्या भरा जाएगा कि ब्याज देते हैं, जमा पे, निकासी पे, ऋण लेन देन। देखिए बैंक ऋण पे ब्याज लेती है, लेकिन यहाँ बात की गई है कि बैंक किस पर ब्याज देती है। तो बैंक आपका ब्याज जमा पे देते हैं, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करते हैं। हाँ, या तो चाहे आपका फिक्स डिपॉजिट हो या फिर कोई भी माध्यम हो। ऑप्शन नंबर अगला प्रश्न है, ई गवर्नेंस प्रक्रिया बदलाव करती है, पारदर्शिता, दक्षता, जवाबदेही। ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने है, 48। ई गवर्नेंस प्रक्रिया बदलाव करती है, इन सभी चीज़ें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दक्षता हो या पारदर्शिता हो या फिर जवाबदेही हो। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आईआरसीटीसी द्वारा इंटरनेट टिकटिंग ऑपरेशन किस तारीख से शुरू किया गया था? आप सभी लोग रिजर्वेशन करके जाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान, तो बाखूबी इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए। नहीं भी पता है तो आज आपको पता चल जाएगा। 3 जुलाई 2002, 3 अगस्त 2002, 3 जनवरी 2002, 3 फरवरी 2002। आईआरसीटीसी द्वारा इंटरनेट टिकटिंग ऑपरेशन किस तारीख से शुरू किया गया था? बहुत ही शानदार और लाजवाब क्वेश्चन है।
तीन अगस्त 2002। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करते हैं क्योंकि इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर और इस वीडियो का लास्ट मेल के विषय के बारे में आपको बताना है। सीसी, बीसीसी, टू, इनमें से कोई नहीं। मेल के विषय, विषय यानी आपको सब्जेक्ट के बारे में बताना है, नहीं तो इस ये क्वेश्चन आप सभी लोग गलत कर जाएंगे। बिल्कुल आपको एग्जाम हॉल में भी प्रश्न को अच्छे से पढ़ना है, नहीं तो आपको जो भी क्वेश्चन का आंसर भी पता होगा आप गलत करके आ जाएंगे। ये बात हमारी ध्यान रखिएगा। यहाँ मेल के सब्जेक्ट के बारे में बताता है, ये आपसे पूछा गया है कि कौन है। चार ऑप्शन आपको दिया गया है, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं है, तो यहाँ आपका ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सब्जेक्ट के बारे में पूछा गया है कि कौन सा ऑप्शन है जो सब्जेक्ट के बारे में बताता है। तो विषय के बारे में आप सिर्फ सब्जेक्ट ऑप्शन में लिख सकते हैं। तो इस तरह हम लोगों ने 50 क्वेश्चनों का लगातार प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you for watching.